INBCN के business news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पल्लवी। इकोनॉमी में जापान से आगे निकली जर्मनी, लेकिन दोनों को पीछे छोड़ने की तैयारी में भारत। लग्जरी मकानों की डिमांड में आया उछाल, 75 फीसदी तक बढ़ी बिक्री। जापान को पछाड़कर जर्मनी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन गई है। गुरुवार को जारी आंकड़ों में यह बात सामने आई है। पिछले साल जापान की इकोनॉमी एक दशमलव नौ फीसदी की रफ्तार से बढ़ी, लेकिन इसके बावजूद वह जर्मनी से पिछड़ गई। वहीं देखा जाए तो भारत की इकोनॉमी इन दोनों को पीछे छोड़ने लगी है। डॉलर टर्म में जापान की इकोनॉमी जापान की इकोनॉमी चार दशमलव दो ट्रिलियन डॉलर पर है, जबकि जर्मनी के इकोनॉमी का साइज चार दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर है। डॉलर के मुकाबले येन की कीमत में गिरावट से जापान की स्थिति कमजोर हुई है। 2022 में जापान की करेंसी में डॉलर के मुकाबले करीब 20 फीसदी गिरावट आई, जबकि पिछले साल यह 7 परसेंट गिरी। दुनिया के कई केंद्रीय बैंकों ने जहां ब्याज दरों में बढ़ोतरी की, वहीं बैंक ऑफ जापान ने नेगेटिव इंटरेस्ट रेट को बरकरार रखा है। जापान और जर्मनी यहाँ संघर्ष कर रहे हैं, वहीं भारत की इकोनॉमी रॉकेट की रफ्तार से बढ़ रही है। पिछले साल भारत की इकोनॉमी सबसे तेजी से बढ़ी थी और आईएमएफ के मुताबिक अगले दो साल भी ऐसा ही अनुमान है। भारत अभी अमेरिका, चीन, जर्मनी और जापान के बाद दुनिया की पांचवी बड़ी इकोनॉमी है। देश में अब लग्जरी मकानों की बिक्री में उछाल आया है। लग्जरी मकानों की जमकर बिक्री हो गई है। ऊंची आर्थिक हैसियत वाले लोग अब लग्जरी आवासीय इकाइयों को खरीदने में ज़्यादा दिलचस्पी दिखा रहे हैं। वही वजह है कि पिछले साल देश के सात प्रमुख शहरों में चार करोड़ रुपए या उससे अधिक दाम के घरों की बिक्री में 75 प्रतिशत की भारी वृद्धि हुई है। रियल एस्टेट सलाहकार कंपनी सीबीआरई ने बुधवार को जारी एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी। इसके मुताबिक सात प्रमुख शहरों में से दिल्ली एनसीआर में सबसे अधिक तेजी रही और यहां लग्जरी घरों की बिक्री में लगभग तीन गुना उछाल आया। इस रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2023 में 4 करोड़ रुपए या उससे अधिक कीमत के 12,935 घरों की बिक्री हुई, जबकि साल 2022 में यह संख्या सात हजार तीन सौ पचानवे इकाई थी। इस तरह लग्जरी घरों की बिक्री में 75 प्रतिशत का बड़ा उछाल देखा गया। दिल्ली एनसीआर में लग्जरी घरों की बिक्री एक साल पहले की 1860 इकाई से बढ़कर 2023 में पाँच हजार पाँच सौ तीस इकाई हो गई। मुंबई में यह आंकड़ा 3,390 इकाइयों से बढ़कर 4,190 इकाई हो गया, जबकि हैदराबाद में लग्जरी घरों की 1,240 इकाइयों से बढ़कर 2,030 इकाई हो गई। पुणे में पिछले साल 450 इकाइयों की बिक्री देखी गई, जबकि बेंगलुरु में लग्जरी घरों की बिक्री दो सौ पैंसठ इकाइयों पर स्थिर है।
मौजूदा वित्त वर्ष के खत्म होने में अब कुछ ही समय बाकी है और ज़्यादातर टैक्स पेयर अभी से अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग में जुट गए होंगे। अगर आपने अभी तक टैक्स सेविंग को लेकर प्लानिंग नहीं की है और इस बारे में सोच रहे हैं कि अपनी गाड़ी कमाई बचाने के लिए कैसे और कहाँ निवेश किया जा सके, तो फिर ये खबर आपके लिए।
टैक्स सेविंग के लिए समय से पहले निवेश करना होता है और फिर आयकर विभाग को निवेश से जुड़े दस्तावेज प्रूफ के तौर पर देना होता है। आप 31 मार्च 2024 तक कुछ स्कीम में निवेश करके आईटीआर के दौरान डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। इसके लिए आप तमाम सरकारी सेविंग स्कीम में निवेश कर सकते हैं। इन स्कीम में टैक्स सेविंग के साथ ही रिटर्न भी शानदार मिलता है। इसके लिए कई ऑप्शन मौजूद है, जिसमें एनएससी, सुकन्या समृद्धि योजना, पीपीएफ, एनपीएस शामिल है।
एशिया के सबसे अमीर इंसान मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री और देश के सबसे पुराने कारोबारी घरानों में से एक टाटा ग्रुप मिलकर एक जॉइंट वेंचर पर विचार कर रहे हैं।
अंबानी के नेतृत्व वाली रिलायंस कथित और पर वॉल्ट डिज्नी से टाटा प्ले में हिस्सेदारी के लिए बातचीत कर रही है। अगर ये बातचीत सफल होती है तो फिर यह पहली बार होगा जब अरबपति मुकेश अंबानी की रिलायंस इस प्लान पर काम कर रही है और भारतीय टेलीविजन डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में बड़ी पहुंच बनना चाहते हैं और इस देश में बड़ा कदम उठाते हुए वॉल्ट डिज्नी के डील करने जा रहे हैं। इसमें बताया गया है कि डील के बीच रिलायंस इंडस्ट्री कथित तौर पर वॉल्ट डिज्नी कंपनी से टाटा प्ले में उनतीस दशमलव आठ फीसदी हिस्सेदारी के लिए बातचीत के दौर में है।
Indian Hume pipe company limited के शेयर आज गुरुवार को कारोबार के दौरान फोकस में रह सकते हैं। इससे पहले बुधवार को कारोबार के दौरान इस शेयर में 15 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी हुई थी। कंपनी के शेयर दो सौ इकहत्तर रुपये को इंट्राडे हाई पर भी पहुंच गए थे।
शेयरों में इस तेजी के पीछे बड़ा ऑर्डर है, जिसकी जानकारी कंपनी ने बाजार को दी है। दरअसल इंडियन ह्यूम पाइप कंपनी ने महाराष्ट्र में चार सौ पचानवे करोड़ की वर्क ऑर्डर मिलने की जानकारी दी है। स्टॉक एक्सचेंजों को दी गई जानकारी में कंपनी ने कहा कि उसे महाराष्ट्र के जलगांव सिंचाई परियोजना सर्कल के तापी सिंचाई विकास निगम जलगांव से चार सौ दशमलव चार करोड़ का ऑर्डर मिला है। कंपनी ने बताया कि ऑर्डर वैल्यू में रॉयल्टी, बीमा, जीएसटी, भूमि अधिग्रहण लागत और फसल मुआवजा शामिल नहीं है। कंपनी को यह ऑर्डर वरखड़े लोंडे सिंचाई परियोजना के प्रेशराइज पाइप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के लिए सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिक कार्यों की इंजीनियरिंग, खरीद और निर्माण के लिए दिया गया है। इस काम में पाँच साल तक पूरे सिस्टम का ऑपरेटर और मेंटेनेंस भी शामिल है। कंपनी ने कहा कि यह परियोजना को 24 महीने के भीतर पूरा करने का टारगेट रखा गया है। इकोनॉमी में जापान से आगे निकली जर्मनी, लेकिन दोनों को पीछे छोड़ने की तैयारी में भारत। लग्जरी मकानों की डिमांड में आया उछाल, पचहत्तर फीसदी तक बढ़ी बिक्री।
खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, देखते रहिए INBCN news.